सभी आस्थावानों को मैं इस अवसर पर नमन करता हूं। इस कार्यक्रम में अनेक पूज्य संतगण मौजूद हैं। आप सभी के दर्शन, आशीर्वाद और सानिध्य का सौभाग्य मुझे अनेक बार मिला है। गुजरात में तो वडोदरा, छोटाउदेपुर के कवाट, वहां गांव में भी मुझे संतवाणी सुनने का अवसर मिला था। जब आचार्य पूज्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी की सार्धशती यानी 150वीं जयंती की शुरुआत हुई थी, तब मुझे आचार्य जी महाराज की प्रतिमा का अनावरण करने का सौभाग्य मिला था। आज एक बार फिर मैं टेक्नोलॉजी के माध्यम से आप संतों के बीच हूं। आज आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी को समर्पित स्मारक डाक टिकट और सिक्के का विमोचन हुआ है। इसलिए मेरे लिए यह अवसर दोहरी खुशी लेकर आया है। स्मारक डाक टिकट और सिक्के का विमोचन एक बहुत महत्वपूर्ण प्रयास है। उस आध्यात्मिक चेतना से जन जन को जोड़ने का जो पूज्य आचार्य जी ने अपना जीवन भर कर्म के द्वारा, वाणी के द्वारा और उनके दर्शन में हमेशा प्रतिबिंबित रहा। दो वर्ष तक चले इन समारोहों का अब समापन हो रहा है। इस दौरान आस्था, आध्यात्म, राष्ट्रभक्ति और राष्ट्र शक्ति को बढ़ाने का जो अभियान आपने चलाया वो प्रशंसनीय है। संतजन, आज दुनिया युद्ध, आतंक और हिंसा के संकट को अनुभव कर रही है। इस कुचक्र से बाहर निकलने के लिए प्रेरणा और प्रोत्साहन उसके लिए दुनिया तलाश कर रही है। ऐसे में भारत की पुरातन परंपरा, भारत का दर्शन और आज के भारत का सामर्थ्य ये विश्व के लिए बड़ी उम्मीद बन रहा है।
आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज का दिखाया रास्ता, जैन गुरुओं की सीख इन वैश्विक संकटों का समाधान है। अहिंसा, अनेकांत और अपरिग्रह को जिस प्रकार आचार्य जी ने जिया और उनके प्रति जन मन में विश्वास फैलाने का निरंतर प्रयास किया, वो आज भी हम सबको प्रेरित करता है। शांति और सौहार्द के लिए उनका आग्रह विभाजन की विभीषिका के दौरान भी स्पष्ट रूप से दिखा। भारत विभाजन के कारण आचार्य श्री को चतुर्मास का व्रत भी तोड़ना पड़ा था। एक ही जगह रहकर साधना का ये व्रत कितना महत्वपूर्ण है, ये आपसे बेहतर कौन जानता है। लेकिन पूज्य आचार्य श्री ने स्वयं भी भारत आने का फैसला किया और बाकी जो लोग जिन्हें अपना सब कुछ छोड़कर यहां आना पड़ा था, उनके सुख और सेवा का भी हर संभव ख्याल रखा। साथियों, आचार्य गण ने अपरिग्रह का जो रास्ता बताया, आजादी के आंदोलन में पूज्य महात्मा गांधी ने भी उसे अपनाया। अपरिग्रह केवल त्याग नहीं है, बल्कि हर प्रकार के मोह पर नियंत्रण रखना, ये भी अपरिग्रह है। आचार्य श्री ने दिखाया कि अपनी परंपरा, अपनी संस्कृति के लिए ईमानदारी से कार्य करते हुए सबके कल्याण के लिए बेहतर काम किया जा सकता है। साथियों, गच्छाधिपति जैनाचार्य श्री विजय नित्यानंद सुरीश्वर जी बार बार इसका उल्लेख करते हैं कि गुजरात ने दो दो वल्लभ देश को दिए हैं। ये भी संयोग है कि आज आचार्य जी की 150वीं जयंती के समारोह पूर्ण हो रहे हैं और कुछ दिन बाद ही हम सरदार वल्लभ भाई पटेल की जन्म जयंती राष्ट्रीय एकता दिवस मनाने वाले हैं। आज स्टैच्यू ऑफ पीस संतों की सबसे बड़ी प्रतिमा में से एक है और स्टैच्यू ऑफ यूनिटी दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है। और ये सिर्फ ऊंची प्रतिमाएं भर नहीं है, बल्कि ये एक भारत श्रेष्ठ भारत की भी सबसे बड़ी प्रतीक है। सरदार साहब ने टुकड़ों में बटे, रियासतों में बटे भारत को जोड़ा था। आचार्य जी ने देश के अलग-अलग हिस्सों में घूमकर भारत की एकता और अखंडता को, भारत की संस्कृति को सशक्त किया। देश की आजादी के लिए जो आंदोलन हुए, उस दौर में भी उन्होंने कोटि-कोटि स्वतंत्रता सेनानियों के साथ मिलकर काम किया। साथियों, आचार्य जी का कहना था कि देश की समृद्धि आर्थिक समृद्धि पर निर्भर है। स्वदेशी अपनाकर भारत की कला, भारत की संस्कृति और भारत की सभ्यता को जीवित रख सकते हैं। उन्होंने सिखाया है कि धार्मिक परंपरा और स्वदेशी को कैसे एक साथ बढ़ावा दिया जा सकता है। उनके वस्त्र धवल हुआ करते थे, लेकिन साथ ही वे वस्त्र खादी के ही होते थे। इसे उन्होंने आजीवन अपनाया। स्वदेशी और स्वावलंबन का ऐसा संदेश आज भी आजादी के अमृत काल में भी बहुत प्रासंगिक है। आत्मनिर्भर भारत के लिए ये प्रगति का मूल मंत्र है। इसलिए स्वयं, स्वयं आचार्य विजय वल्लभ सूरीश्वर जी ने और उनसे लेकर के वर्तमान गच्छाधिपति आचार्य श्री नित्यानंद सूरीश्वर जी तक जो ये रास्ता सशक्त हुआ है, इसको हमें और मजबूती देनी है। पूज्य संतगण, अतीत में समाज कल्याण, मानव सेवा, शिक्षा और जन चेतना की जो समृद्ध परिपाटी आपने विकसित की है, उसका निरंतर विस्तार होता रहे, ये आज देश की जरूरत है। आजादी के अमृत काल में हम विकसित भारत के निर्माण की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। इसके लिए देश ने पंच प्राणों का संकल्प लिया है। इन पंच प्राणों की सिद्धि में आप संतगणों की भूमिका बहुत ही अग्रणी है।
नागरिक कर्तव्यों को कैसे हम सशक्त करें, इसके लिए संतों का मार्गदर्शन हमेशा अहम है। इसके साथ-साथ देश लोकल के लिए वोकल हो। भारत के लोगों के परिश्रम से बने सामान को मान सम्मान मिले, इसके लिए भी आपकी तरफ से चेतना अभियान बहुत बड़ी राष्ट्र सेवा है। आपके अधिकांश अनुयायी व्यापार कारोबार से जुड़े हैं। उनके द्वारा लिया गया ये प्रण कि वो भारत में बनी वस्तुओं का ही व्यापार करेंगे, खरीद बिक्री करेंगे, भारत में बने सामान ही उपयोग करेंगे, महाराज साहब को ये बहुत बड़ी श्रद्धांजलि होगी। सबका प्रयास सबके लिए, पूरे राष्ट्र के लिए हो। प्रगति का यही पथ प्रदर्शन आचार्य ने जी ने हमें दिखाया है। इसी पथ को हम प्रशस्त करते रहें, इसी कामना के साथ फिर से सभी संतगणों को मेरा प्रणाम।